Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, इंडिया में एमबीबीएस, बीडीएस और आयुर्वेदा कोर्स में एडमिशन नीट स्कोर पर होता है और एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन नीट रिजल्ट के बाद होता है। लेकिन तीन रजिस्ट्रेशन ऐसे हैं जो नीट एग्जाम से पहले करने होते हैं। इसमें दो रजिस्ट्रेशन सीएमसी वेल्यूर और केईएम के बारे में मैं पहले बता चुका हूं। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा तो आप चैनल सर्च करके देख सकते हैं। आज हम तीसरे रजिस्ट्रेशन आईपीयू के बारे में बात करेंगे जो 8 जून से स्टार्ट हो चुके हैं और 15 जुलाई इसकी लास्ट डेट है। आईपीयू मतलब गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी है जो दिल्ली में सिचुएटेड है। इसके द्वारा तीन मेडिकल कॉलेज में एडमिशन दिया जाता है। वो मेडिकल कॉलेज हैं बीएसए मेडिकल कॉलेज, एनडीएमसी और एसीएमएस। अब हम बात करें कि आईपीयू के लिए कौन-कौन से कैंडिडेट एलिजिबल हैं। ये जो फॉर्म है ये किन-किन कैंडिडेट को भरना है। तो जिन कैंडिडेट ने दिल्ली स्टेट में लोकेटेड किसी भी स्कूल या इंस्टीट्यूशन से इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास पास कर रखी है वो सारे कैंडिडेट बीएसए और एनडीएमसी मेडिकल कॉलेज में एमबीबीएस कोर्स में एडमिशन के लिए एलिजिबल हैं। दोबारा से बता देता हूं, जिन कैंडिडेट ने दिल्ली स्टेट में लोकेटेड किसी भी स्कूल या इंस्टीट्यूशन से इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास पास कर रखी है वो सारे कैंडिडेट बीएसए और एनडीएमसी मेडिकल कॉलेज में एमबीबीएस कोर्स में एडमिशन के लिए एलिजिबल हैं। एसीएमएस जो army college of medical sciences है उसमें एडमिशन के लिए जिनके पेरेंट्स आर्मी में सर्विस कर रहे हैं या फिर रिटायर्ड हो चुके हैं वो कैंडिडेट एसीएमएस में एमबीबीएस कोर्स के लिए एलिजिबल हैं। सिंपल सी बात यह है कि आपने अगर दिल्ली स्टेट से इलेवन ट्वेल्थ क्लास पास कर रखी है या फिर आप के पेरेंट्स आर्मी बैकग्राउंड से हैं और आप दिल्ली में बीएसए, एनडीएमसी और एसीएमएस मेडिकल कॉलेज में एमबीबीएस के लिए एडमिशन लेना चाहते हैं तो ये आपको फॉर्म अप्लाई करना है। इसके अलावा इसमें बीडीएस के लिए, बीएमएस के लिए, बीएचएमएस के लिए कॉलेज भी हैं, उनमें भी आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो ये फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हैं। इसकी लास्ट डेट पंद्रह यानी फिफ्टीन जुलाई से पहले पहले आपको ये फॉर्म फिल करना है। इसकी जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो वन थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज़ है, यानी कि आपको एक कोर्स के लिए वन थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज़ पे करने होंगे। आपको अभी सिर्फ फॉर्म ही फिल करना है, बाकी सारी प्रोसेस नीट रिजल्ट के बाद होंगी। उस समय आपको ब्रीफ में समझा दिया जाएगा। प्रीवियस ईयर में देखा गया है कि इन कोर्सेज में एडमिशन के लिए आईपीयू नीट रिजल्ट के बाद भी रजिस्ट्रेशन फॉर्म रीओपन करते हैं।
तो आप उस समय भी फॉर्म फिल कर सकते हैं। अब इसके लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपको कैसे करना है, तो सबसे पहले आपको I P U dot A C dot in की वेबसाइट पर विजिट करना है। तो जैसे ही आप इसकी वेबसाइट पर आप विजिट करेंगे, इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। इसमें नीचे स्क्रॉल करेंगे तो एडमिशन 21-22 दिखाई देगा। इसमें आप एडमिशन ब्राउचर पढ़ना चाहते हैं तो आप इसमें देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं इसकी कंडीशनें वगैरह। लेकिन इसमें बाकी सारी जो कंडीशनें वगैरह होती हैं वो काउंसलिंग के टाइम में अप्लाई होती हैं, तो इसमें आप ये ब्राउचर आप पढ़ सकते हैं इसमें। इसके बाद में आपने रजिस्ट्रेशन करना है तो अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करना है आपने। जैसे ही अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करेंगे, यहाँ नीचे रजिस्ट्रेशन 2021 लिखा है, इस पर आपने क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे, अगर आपने पहले रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो यूज़र आईडी पासवर्ड डाल के आप यहाँ साइन इन कर सकते हैं, लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में ये सारी फॉर्मेलिटीज़ फिल करनी है आपको। सारे बॉक्सेस फिल करने के बाद रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करके इसके बाद में रजिस्ट्रेशन फीस पेड करके उसके बाद इसका प्रिंट ले लेना है आपको। तो आपको फॉर्म फिल में कोई अगर प्रॉब्लम आ रही तो मेरा प्रीवियस ईयर का स्टेप बाय स्टेप का वीडियो चैनल सर्च करके देख लें, मैंने उसमें पूरा प्रोसेस समझा रखा है पिछले साल का और इस साल का अप्लाई करने का प्रोसेस सेम ही है। तो इस प्रकार से आप आईपीयू का एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। एडमिशन नीट स्कोर पर होगा, इस कारण अच्छा सा स्कोर खड़ा करें ताकि आपको मनपसंद दिल्ली का मेडिकल कॉलेज मिल सके। नीट रिलेटेड और जो भी कोई अपडेट होगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।